तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो कि इस टॉपिक से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछा जाता है और इसीलिए ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसीलिए आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए और हर एक एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। देखिए, हर साल चाहे 10th class हो या फिर 12th class हो, इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। ये तो गारंटी ठोक कर मैं बोल रही हूँ कि इस साल भी पूछेगा इस टॉपिक से। इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोग हर एक एक पॉइंट को समझिए और अंत तक वीडियो को देखिए और अच्छा लगे तो शेयर भी कीजिए अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग, जितने भी आप लोग रिश्तेदार हैं, चाहो तो आप शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा लें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और अच्छा लगेगा जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाऊंगी, अगर समझ में आता है आप लोगों को तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए आए हुए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उससे होगा उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। So without any delay let's go to start. आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं फेल। जी हाँ, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक का नाम है फेल। अब ये फेल पास वाला आप लोग नहीं समझ लीजिए कि एग्जाम में फेल हो गया उसी को कहते हैं फेल। जी नहीं, यहाँ पर उर्दू में फेल किसे कहते हैं ये आप लोग को समझना है और फेल के कितने टाइप होते हैं और हर एक टाइप को आप लोग आज के इस वीडियो में डीपली समझने वाले हैं। लेकिन फेल को समझने से पहले कि वाकई में फेल किसे कहते हैं, क्या पास और फेल वाला ही फेल है ये? नहीं, तो इसको समझने से पहले हमें समझना होगा Zamana को। जी हाँ, Urdu Qawaid का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक fail, और फेल को समझने से पहले आप लोग को समझना होगा Zamana. Zamana को हिंदी में कहते हैं काल, इंग्लिश में कहते हैं टेंस। जी हाँ, टेंस तो आप लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, काल भी पढ़ते आ रहे हैं। As you all know that, काल किसे कहते हैं या फिर टेंस किसे कहते हैं इंग्लिश में? टाइम को, समय को, वक्त को ही क्या कहते हैं? काल कहते हैं। और जैसा कि आप लोग को पता होगा कि हिंदी में काल के तीन प्रकार होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यकाल। उसी तरह इंग्लिश में भी टेंस के तीन टाइप, तीन प्रकार, पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस। बिल्कुल उसी तरह होता है उर्दू में भी। Zamana को, यानी कि Zamana को कितने भागों में बांटा गया है, Zamana की कितनी किस्में हैं, कितने टाइप हैं, तो तीन टाइप। जिस तरह काल के तीन टाइप, टेंस के तीन टाइप, उसी तरह उर्दू में Zamana के भी तीन टाइप होते हैं। Zamana मतलब वक्त समझिए, समय, यानी कि उर्दू में भी Zamana के तीन टाइप होता है। पहला है Zamana mazi, दूसरा है Zamana haal और तीसरा है Zamana mustaqbil। जी हाँ, Zamana mazi को ही इंग्लिश में कहते हैं पास्ट टेंस। क्या कहते हैं? पास्ट टेंस। और हिंदी में कहते हैं भूतकाल, भूतकाल, ठीक है। और Zamana haal को इंग्लिश में कहते हैं प्रेजेंट टेंस। यहाँ पर लिखने का जगह नहीं है, फिर भी यहाँ पर लिख दे रही हूँ मैं प्रेजेंट टेंस। और Zamana haal को हिंदी में कहते हैं वर्तमान काल, ठीक है। और Zamana mustaqbil को इंग्लिश में कहते हैं फ्यूचर टेंस, फ्यूचर टेंस, और हिंदी में कहते हैं भविष्य काल। ठीक है, भविष्य काल किसे कहते हैं ये भी आप लोगों को पता होगा, है ना। भूतकाल किसे कहते हैं? वो समय जो बीत चुका है, यानी कि वैसा काल, वैसा वक्त या फिर वैसा समय जो बीत चुका है, यानी कि बीते हुए समय को, गुजरे हुए वक्त को कहते हैं भूतकाल। इसी को कहते हैं इंग्लिश में पास्ट टेंस और इसी को उर्दू में कहते हैं Zamana mazi। बस लैंग्वेज का डिफरेंस है, लैंग्वेज अलग अलग है, बात सेम है। जो समय बीत चुका है उसको हिंदी में कहते हैं भूतकाल, इंग्लिश में कहते हैं पास्ट टेंस और उर्दू में कहते हैं Zamana mazi, याद रखिएगा। उसी तरह है Zamana haal, यानी कि जो समय अभी चल रहा है, अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना, ये समय अभी चल रहा है, आप लोग अभी देख रहे हैं समय चल रहा है, ठीक है ना। तो अभी जो वर्तमान का समय है, अभी जो समय चल रहा है, अभी के समय को बोलेंगे हम लोग Zamana haal, यानी कि अभी हाल में ये समय चल रहा है, तो Zamana haal, इसी को इंग्लिश में प्रेजेंट टेंस और हिंदी में क्या कहते हैं वर्तमान काल, यानी कि वर्तमान में समय चल रहा है। उसके बाद से Zamana mustaqbil किसे कहते हैं? भविष्य काल को, यानी कि जो समय आने वाला है, आने वाले समय को कहते हैं हिंदी में भविष्य काल, इंग्लिश में फ्यूचर टेंस और उर्दू में क्या Zamana mustaqbil, यानी कि मुस्तकबिल, जो समय मुस्तकबिल में आने वाला है, भविष्य में आने वाला है, आने वाले समय को कहते हैं Zamana mustaqbil। तो I hope आप लोग को इतना समझ में आ गया होगा कि ज़माना समय यानी कि वक्त को कहते हैं। ज़माना के तीन टाइप होते हैं, Zamana mazi यानी कि गुजरा हुआ वक्त, Zamana haal यानी कि अभी जो चल रहा है हाल में वो वक्त, और Zamana mustaqbil यानी कि आने वाला वक्त। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। अगर इतना समझ गए ना तो समझिए कि आप लोग फ़ेल भी समझ गए। ठीक है, समझते हैं कि फ़ेल किसे कहते हैं। फ़ेल को हिंदी में कहते हैं, यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, फ़ेल को हिंदी में कहते हैं क्रिया और इंग्लिश में कहते हैं वर्ब। क्या कहते हैं? वर्ब। जी हाँ, वर्ब यानी कि क्रिया, काम, किसी भी काम को फ़ेल कहते हैं। क्रिया मतलब काम, इंग्लिश में कहते हैं क्रिया, सॉरी इंग्लिश में कहते हैं वर्ब, हिंदी में कहते हैं क्रिया और उर्दू में क्या बोलेंगे? फ़ेल, यानी कि काम को ही, क्रिया को ही क्या कहा जाता है? फ़ेल कहा जाता है। अब सुनिए, फ़ेल को ज़माना के हिसाब से ही तीन भागों में बांटा गया है। या तो आप कोई भी काम गुजरे हुए समय में किए होंगे, नहीं तो अभी कर रहे होंगे, या फिर आने वाले समय में करेंगे। काम को या तो काम को आप या तो गुजरे हुए समय में करेंगे, नहीं तो अभी हाल में करेंगे, नहीं तो आने वाले समय में करेंगे, है ना। तो इसीलिए फ़ेल यानी कि क्रिया को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है Fail mazi, दूसरा है Fail haal और तीसरा है फ़ेल मुस्तक़बिल। यानी कि वैसा काम जिसको माजी यानी कि गुजरे हुए वक्त में किया जा चुका है, उसी उस काम को कहते हैं Fail mazi। देखिए एक बार फिर से आराम से समझिए, फ़ेल को ज़माना के लिहाज से तीन भागों में बांटा गया है, क्योंकि ज़माना समय कितना, समय के कितने टाइप होते हैं? तीन, ज़माना मा, Zamana mazi, Zamana haal और Zamana mustaqbil। इसीलिए फ़ेल को भी यानी कि काम को भी तीन भागों में बांटा गया है, क्योंकि हम लोग काम तीन तरह से कर सकते हैं। एक काम जो गुजरे हुए वक्त में हम लोग किए होंगे, और एक काम जो अभी हम लोग कर रहे हैं, और एक काम जो हम लोग आने वाले समय में करेंगे। इसीलिए काम को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, यानी कि फ़ेल के तीन टाइप है, Fail mazi, fail haal और फ़ेल मुस्तक़बिल। Fail mazi उस फ़ेल को कहते हैं, यानी कि उस क्रिया को कहते हैं, उस काम को कहते हैं जो माजी में हो चुका है, यानी कि गुजरे हुए वक्त में जो क्रिया हो चुकी है, जो काम हो चुका है, उस काम को, उस फ़ेल को कहते हैं फ़ेल माजी। जैसे कि मैं पढ़ा चुकी हूँ, हाँ मैं खा चुकी हूँ, मैं खा ली हूँ, मैं बोली थी, यानी कि बोली थी, बोल चुकी हूँ, बोलने का काम हो चुका है, पढ़ाने का काम हो चुका है। ये सारा एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, ये सब फ़ेल का एग्जाम्पल है जो कि फ़ेल माजी है, यानी कि मैं बोली थी, बोली थी मतलब गुजरे हुए समय में बोली थी, यानी कि बोलने का काम हो चुका है, ठीक है। तो मैं बोली थी, इसमें बोलना क्या हो जाएगा, फ़ेल माजी हो जाएगा। मैं पढ़ा चुकी हूँ तो पढ़ाने का काम कर चुकी हूँ बहुत पहले, तो काम हो चुका है ना, तो पढ़ाना क्या हो जाएगा, फ़ेल माजी, मतलब जो काम गुजरे हुए वक्त में हो चुका है। तो अक्सर आप लोग देखेंगे फ़ेल माजी के लास्ट में है, मतलब चुका है, चुकी है या फिर चुके हैं आता है, नहीं तो था, थे, थी आता है। आप लोग देखेंगे मैं बोली थी तो बोली थी लास्ट में क्या आ रहा है, थे आ रहा है, फ़ेल माजी के लास्ट में थे आता है। मैं बोली थी, मैं तुमसे आ, कही थी या फिर तुमने मुझसे कहा था, थी, थे, था आएगा, नहीं तो चुके हैं, चुकी हैं, चुके हो आएगा, ठीक है। फ़ेल माजी के लास्ट में याद रखिएगा। तो इसका एक एग्जांपल मैं लिख दे रही हूँ, मैं पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल मैं लिख दे रही हूँ, पढ़ा चुकी हूँ, ये हो गया फ़ेल माजी का एग्जाम्पल, क्योंकि मैं काम कर चुकी हूँ तो ये काम क्या हो जाएगा, फ़ेल माजी कहलाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फ़ेल हाल उस तरह के फ़ेल को कहते हैं, उस तरह के काम, उस तरह के क्रिया को कहते हैं जो अभी चल रहा हो, यानी कि अभी मैं आप लोगों का पढ़ाने का काम कर रही हूँ, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, आप लोग पढ़ रहे हैं, तो अभी ये क्रिया हो रही है, तो इस फेल, इस क्रिया को क्या बोलेंगे, फेल हाल कहेंगे। तो इसका एग्जाम्पल मैं लिख दूँ, मैं पढ़ा रही हूँ, ये हो गया किसका, फेल हाल का एग्जाम्पल। मैं पढ़ा रही हूँ यानी कि अभी ये काम हो रहा है, हाल में, प्रेजेंट में ये काम हो रहा है, पढ़ाने का काम कर रही हूँ, तो ये हो जाएगा क्या, ये फेल क्या हो जाएगा, फेल हाल कहलाएगा। और अक्सर फेल हाल के लास्ट में आप लोग हूँ, है, हो, तुम पढ़ रहे हो, वो पढ़ रहा है, लास्ट में है, हूँ, हो आएगा, ठीक है, या फिर वह पढ़ता है, पढ़ती है, लास्ट में हूँ, हाँ आएगा। तो उस तरह के इस, ये पहचानने का ट्रिक है। अगर लास्ट में चुकी है, चुके हो, था, थे, थी देखने को मिलेगा तो आप लोग फेल माजी लगा दीजिएगा। और अगर आप लोग एग्जाम में बोलेगा कि फेल हाल की पहचान करें, देखिए क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में फेल माजी कौन है, दर्ज ज़ैल में से कौन फेल माजी है या फिर दर्ज ज़ैल में से कौन फेल हाल है, तो आप लोग को पहचानना रहेगा कौन सा फेल फेल हाल है या फिर फेल माजी है या फिर मुस्तकबिल है, ठीक है। तो आप लोग को पता रहेगा तभी ना। तो ये पहचानने का ट्रिक मैं बता दी कि लास्ट में चुका है, चुकी है, था, थे, थी रहेगा तो फेल हाल लगा, फेल माजी लगा दीजिएगा, और हूँ, है, है रहेगा, मतलब लास्ट में करता है, करती है, ता है, ती है, तू है रहेगा तो आप लोग फेल हाल लगा दीजिएगा। वही वाला इंग्लिश का ही फंडा है, इंग्लिश में आप लोग पढ़े होंगे ता है, ती है, ते है, पढ़े होंगे ना, वही वाला बात है यहाँ पर। तो फ़िलहाल में लास्ट में हूँ रहेगा, है रहेगा, तुम जा रहे हो, हो रहेगा, वह पढ़ रहा है, है रहेगा, हूँ रहेगा, उसके बाद से ता है, ती है, वह पढ़ता है, वह खेलता है, वह जाती है, ती है, ते है, तू है, ठीक है, वे लोग जाते हैं, तो लास्ट में ते है, तू है, ते है रहेगा वगैरह वगैरह जो भी है, तो वो हो गया फ़िलहाल। उसके बाद है फ़ेल मुस्तकबिल। फ़ेल मुस्तकबिल कहते हैं उस तरह की क्रिया को, उस तरह के काम को जो आने वाले समय में किया जाएगा, यानी कि मुस्तकबिल में जो काम किया जाएगा उस काम, उस फ़ेल को कहते हैं फ़ेल मुस्तकबिल। जैसे कि मैं पढ़ाऊँगी, आने वाले समय में क्या पढ़ाऊँगी वो आने वाले समय पर डिपेंड करता है ना, यानी कि मैं पढ़ाऊँगी तो मैं पढ़ाऊँगी क्या हो जाएगा, फ़ेल मुस्तकबिल, यानी कि अभी ये काम मैं नहीं की हूँ, अभी पढ़ाने का काम मैं करूँगी, मैं पढ़ाऊँगी, तो ये हो जाएगा मैं पढ़ाऊँगी फ़ेल मुस्तकबिल। और अक्सर फ़ेल के फ़ेल मुस्तकबिल के लास्ट में गा गे गी रहता है। मैं पढ़ाऊँगी, मैं जाऊँगी, मैं खेलूँगी, तुम खेलोगे, तुम देखोगे, मैं पढ़ाऊँगी, ठीक है, मैं पढ़ाऊँगी तो तुम देखोगे। और उसके बाद से वे लोग जाएंगे, वे लोग पटना जाएंगे, तो गा गे गी ये सब रहता है फ़ेल मुस्तकबिल के लास्ट में। तो ये फ़ेल मुस्तकबिल का पहचानने का ट्रिक है, लास्ट में गा गे गी रहेगा। I hope आप लोग आप लोगों को इतना समझ में आया होगा, एक भी कंफ्यूजन नहीं होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिखकर पूछ भी लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। बाकी आज के इस वीडियो में जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई, अगर समझ में आया है हर एक एक पॉइंट, तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ बहुत ही अच्छे तरीके से चीज़ें समझ में आई है, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तो तुरंत लाइक कर दें और शेयर कर दिया करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। इसीलिए आप लोग मतलब क्या अब आप लोग समझ गए, वीडियो देख लिए, वीडियो का एंड हो गया तो अब मोबाइल बंद करके रख देंगे, बस मेरा वीडियो का दी एंड कर देंगे? जी नहीं, दूसरों के पास भी शेयर कीजिए ताकि दूसरों लोगों का भी भला हो। तो शेयर कर दे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट, इतना मेहनत करने के बाद मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट ही तो करती हूँ, लाइक कर दे और शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब करके चैनल को नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।